स्रावस्ति में ट्रैक्टर पलटने से किसान की मौत एक घायल खेत की जुताई कराने जा रहा था यह वक्त नमस्कार आदा दोस्तों मैं हूँ आरे पकार और आप देख रहे हैं स्रावस्ति टूडे नियुद बतादे कि स्रावस्ति के सीशिया थाना चेतर में ट्रैक्टर से खेत की जुताई करने गए एक किसान की ट्रैक्टर अन्यंतित होकर पलटने से नीचे दबकर मौके पर ही उसकी दर्दनाक मौत हो गई वही इस दर्दनाक खास्य में साथ में बैठा एक सक्स घायल हुआ है और आगे की कारवाई में जुटी हुई है बदादे जिले की सिर्शिया थाना छेत्र के टंग पस्री गाउं निमाची जोखन चौकिदार पुत्र समोखन रभिवार देर रात को ट्रेक्टर लेकर अपने खेत की जुताय कराने जा रहा था ट्रेक्टर पर जोखन का साडू सिस्वा निमाची सुकराम चौतिस वरतिये पुत्र राम दुलारे भी बैठा हुआ था लालपूर कुस्वा गाउं के पास नहीं पटायन की कच्ची सड़क थी जिसमें बारिस के पानी से गड़ा बन गया था ट्रेक्टर का पहिया अचानक बारिस कि चपेट में आ गया लोगों की और से कड़ी मसकत कर ट्रेक्टर के नीचे दवे सुकराम को बाहर निकाला गया लेकिन तब तक उसकी मुमात हो गई वहीं जोखन भी गंबीर रूप से गायल हो गया लोगों की वह से गायल को सी असी सिर्स्या में भरति कराया गया पुलिस को दी गई गटना पर पहुंची सिर्शियाप पुलिस में मिर्तक के सो को पंचनामा के बाद पोस्मार्टम के लिए बेद दिया बताया जा रहा है कि ट्रेक्टर कोई नावालिक बच्चा चला रहा था याच्छे के बाद से वह फरा रहे हैं वहीं सुखराम की मौत स परज्यों में कोरा मचा हुआ है और घर में मातम का माह ल है रहे हैं कहां रहे हैं कहां रहे हैं इसे किया मामला तो इसके बाद बवाय आवात रहें गारी पल्टिया तो जगा रहा है कहां गए थे ट्रेक्टर से लालपूर्ड अचा लुड़ते से में हाथ सोवा था खेट से निकले थे और दूर गया तेसे पल्टिया तो कितने साल के उम्रत थी उनकी जिनके मौत हुए है कि भाई के वह कि कहां के रहने वाले हैं सिस्वार के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं और आप ये वीडियो अगर फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद